नमस्कार दोस्तों, अगर आप न्यूज के शौकीन हैं तो यह खबर आपके लिए ही है। चलिए जानते हैं आज की टॉप स्टोरीज। राहुल गांधी ने चुने जाने पर आरक्षण की सीमा पचास प्रतिशत से बढ़ाने की घोषणा की। ठाणे में पीएम मोदी ने विभाजनकारी ताकतों के खिलाफ एकजुट होने का आग्रह किया। इजराइल में हवाई हमलों में हमास के प्रमुख नेता अताल्लाह और उनके परिवार का सफाया। जम्मू कश्मीर में बड़ा आतंकी षड्यंत्र नाकाम, भारी मात्रा में आई ई डी बरामद। हरियाणा चुनाव में छियासठ पॉइंट प्रतिशत मतदान, मामूली झड़पों की खबर। पाकिस्तान के पी के सी एम को इस्लामाबाद में गिरफ्तार किया गया। लाहौर में सेना तैनात। हरियाणा में एग्जिट पोल कांग्रेस को बहुमत का संकेत दे रहे हैं। जम्मू कश्मीर में exit poll National Conference plus को आगे बता रहे हैं। बी जे पी को सत्ताईस बत्तीस सीटें मिलने का अनुमान। कोलकाता बलात्कार हत्या मामले में जूनियर डॉक्टर भूख हड़ताल पर। उदयपुर में आदमखोर तेंदुए ने दो और लोगों पर हमला किया। यति नरसिंहानंद के विवादित बयान से विरोध प्रदर्शन भड़के। मोदी ने महाराष्ट्र में तेईस सौ तीन सौ करोड़ रुपए की कृषि परियोजनाओं का शुभारंभ किया। एन आई ए ने जम्मू कश्मीर और अन्य राज्यों में जैश पर शिकंजा कसा। विजय कुमार सिन्हा ने ममता बनर्जी के बंगाल पर रुख की आलोचना की। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि सरकार की आलोचना करने वाली खबरों के लिए कोई एफ आई आर नहीं। वांगचुक ने शीर्ष नेताओं से नहीं मिलने पर भूख हड़ताल की धमकी दी। क्वाड देशों का मालाबार नौसेना अभ्यास आठ अक्टूबर से शुरू। सार्क जयशंकर ने ठप पड़े शिखर सम्मेलन के लिए पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहराया। India versus Bangladesh, star allrounder Shivam Dube T twenty series से बाहर। आज की मुख्य खबरों के लिए बस इतना ही। अपडेट के लिए बने रहें।